नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में हम जानेंगे कि हर किसी के लिए शुभ नहीं होता है सोना पहनना। तो सोना पहनने से पहले जानिए आप पर क्या असर डालेगा ये सोना। दोस्तों, ज्योतिष के अनुसार सोना धातु पहनने से बृहस्पति ग्रह मजबूत होता है, लेकिन इसे पहनने से पहले कुछ सावधानियां भी बहुत ज़रूरी हैं। जो जानकारियां हैं वो भी जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सोना पहनने से शुभ परिणाम हर किसी को नहीं मिलता है। कुंडली में ग्रह दोष, भाग्य वृद्धि और रोगों से मुक्ति पाने के लिए कई रत्न और धातुओं को धारण करने की विधि बताई गई है ज्योतिष में, जिसमें सोना सबसे खास है। सोना बहुत ही मूल्यवान वस्तु है। माना जाता है कि सोना पहनने से भाग्य खुल जाते हैं, पर इसमें भी कुछ नियम है। अगर पालन ना किया जाए इन नियमों का तो सोना अपना दुष्प्रभाव भी दिखाने लगता है। ज्योतिष के अनुसार सोना धातु पहनने से बृहस्पति ग्रह स्ट्रांग होता है, जीवन में धन धान्य सुख समृद्धि का आगमन होता है, पर हर किसी को सोना धारण नहीं करना चाहिए। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। तो इन लोगों को सोना धारण नहीं करना चाहिए। वृषभ राशि, मिथुन राशि, वृश्चिक राशि और कुंभ राशि के लोगों को सोना भूल कर भी धारण नहीं करना चाहिए, इससे इन्हें नुकसान पहुँच सकता है। तुला और मकर राशि के जातकों को बहुत कम मात्रा में सोना पहनना चाहिए। जो लोग लोहा, कोयला या शनि रिलेटेड किसी धातु का बिजनेस करते हैं उन्हें भी सोना धारण नहीं करना चाहिए, क्योंकि शनि का संबंध गुरु से अच्छा नहीं माना जाता और ऐसे में बिजनेस में घाटा हो सकता है। अगर किसी की कुंडली में गुरु ग्रह जो है उसकी स्थिति खराब है तो भी सोना पहनने से परहेज करना चाहिए। शनि के अशुभ दशा में होने पर भी सोना धारण नहीं करना चाहिए। साथ ही सोने की अंगूठी किस उंगली में पहनना चाहिए जिससे कि लाभ हो और किस में नहीं, वो भी बता देता हूँ। तो देखिए, बाएं हाथ में सोने की अंगूठी पहनना अशुभ माना जाता है। वहीं पोखराज रत्न के साथ सोने की अंगूठी पहनने के लिए दाएं हाथ की तर्जनी उंगली में पहने लाभ होगा। तर्जनी उंगली में सोने की अंगूठी पहनने से एकाग्रता बढ़ती है, राजयोग मिलता है। अनामिका उंगली में सोने की अंगूठी धारण करने से संतान सुख मिलता है। कनिष्ठा उंगली में इसे धारण करने से सर्दी जुकाम या सांस की बीमारी से छुटकारा मिलता है। ये भी बता दूं कि सोने की अंगूठी या सोने का आभूषण किनके लिए शुभ होता है। तो मेष, कर्क, सिंह, कन्या और धनु, इनके लिए सोना धारण करना शुभ होता है।